सब्सक्राइब कर लीजिए अपने चैनल Tech Gyan Pitara को और बेल आइकॉन को भी दबा लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे प्रॉपर तरीके से पहुंचता रहे।
दोस्तों, कहीं आप भी सीखना चाहते हैं cctv bnc connector installation कैसे करते हैं, तो परफेक्ट प्रोफेशनल तरीका, तो मैं इस वीडियो में वही आपको सिखाऊंगा कि सही तरीका क्या है bnc connector install करने का अपने डीवीआर में सीसीटीवी कैमरे के लिए। दोस्तों 99% जो लोग हैं वो गलती करते हैं इसकी कनेक्शन के टाइम में, है ना। कनेक्शन के टाइम में गलती करने से आपका कैमरा चालू तो हो जाता है, बट जैसा जैसा टाइम जाता है, छः महीना सात महीने बाद उसकी क्लैरिटी कम होने होने लगती है। बट वो क्यों होता है वो भी बताऊंगा और परफेक्ट प्रोफेशनल तरीका मैं बताऊंगा कि बीएनसी कैसे कनेक्ट करें अपने वायर से ताकि लॉन्ग टाइम तक, ठीक है।
दोस्तों कहीं आप हमें सपोर्ट करना चाहते हैं तो लाइक करिए वीडियो को, नीचे में लेफ्ट साइड में लाइक का बटन है, लाइक करिए। लाइक करने के बाद आगे बढ़ते हैं। लाइक करिए दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब मैं इस बीएनसी का कनेक्टिविटी बताता हूँ। देखिए दोस्तों, सबसे मेन जो चीज़ है ये, ये बीएनसी में जो है ये प्लस है और ये माइनस है, वाइट वाला माइनस है और ये प्लस है, है ना। तो प्लस को मैं छोटा सा काट देता हूँ सबसे पहले, ये इतना, ठीक है। प्लस को मैं काट लिया है ना, माइनस बड़ा है प्लस छोटा है। देखिए अब प्लस को मैं छील लेता हूँ। वीडियो पूरा देखिए, आराम से देखिए, आज के बाद कभी भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगा ये बीएनसी फिटिंग करने में, क्योंकि आप इस टाइप का बीएनसी कहीं फिट नहीं करेंगे तो आपका छः सात आठ महीने बाद आपका जो वीडियो है उस मिलाहट कैमरे में आने लग जाएगा, जिससे कि आपको फिर से इस बीएनसी को लगाना पड़ेगा। तो फर्स्ट टाइम जब आप बीएनसी लगाते हैं तो प्रोफेशनल तरीके का यूज़ करेंगे तो आपको आगे किसी भी प्रकार का कोई मेंटेनेंस देने की ज़रूरत नहीं रहेगा, ठीक है। देखिए दोस्तों, ये बीएनसी में मैं ये प्लस वाला छोटा रखा हूँ और माइनस को बड़ा रखा हूँ, ठीक है। अब मैं वायर का ये प्लस को छीलता हूँ। देखिए ये प्लस है और ये माइनस है, ठीक है। अब प्लस में प्लस लगाते हैं। अब देखिए दोस्तों वायरिंग कैसे करना है, जोड़ना कैसे दोनों को। देखिए थोड़ा सा छोड़ के इसको, है ना, इसको इधर घुमाना है आते हैं, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। देख देखिए इस टाइप का लगाना है, ठीक है। ये इस टाइप का वायरिंग करने के बाद आपके पास इस टाइप का हेवेल्स का या एंकर का आपके पास वायर होना चाहिए वन एम एम का, है ना। अब आपका जो मेन मास्टर ट्रिक है इसे आपको करना है, यहाँ पे थोड़ा छीलना है। देखिए दोस्तों ये वाला ट्रिक हमेशा आपके काम आने वाला है।
ठीक है, ये ऐसा करके छीलना है इसे, है ना, और इसको थोड़ा खोल के ही रखना है, ज़्यादा घुमाना नहीं है। अरे खुला खुला रहना चाहिए वायर सब, है ना, ये वायर खुला खुला रहना चाहिए। अब ये जो कैमरे का अपन ने प्लस लगाया है, है ना, अब यहाँ पे सिंपल तरीके से हम इसको यहाँ पे पकड़ेंगे, है ना, ऐसा, है ना, और इसको एक तरफ अपन ऐसे घुमा के ला देते, ये देखिए, ठीक है, और दूसरी तरफ ऐसा। दोस्तों हेवेल्स का और एंकर का जो वन एम एम का वायर होता है, दो एम एम का वायर होता है, जो बिजली का वायर होता है, है ना, वो प्योर कॉपर होता है जिसमें कार्बन नहीं लगता है कभी, ठीक है। ये देखिए, और ये बन गया आपका बहुत ही अच्छा कंडक्टर, है ना। अब मैं यहाँ पे इसको काट देता हूँ, ना, यहाँ से भी इसको निकाल देता हूँ और यहाँ पे इसको ये देखिए दोस्तों, कहीं आप ऐसा कहीं प्लस को जोड़ेंगे तो आपको देखेंगे सालों साल। दोस्तों क्या आपने वीडियो को लाइक किया है? नहीं किया है तो जस्ट नीचे लेफ्ट साइड में लाइक का बटन है, लाइक करिए, फिर आगे बढ़ते हैं। लाइक कर दिया ना, चल आपका जो कैमरा है बेहतरीन क्लैरिटी के साथ चलेगा, है ना। अब यहाँ पे आपको लगाना है टेप, है ना। टेप मैं छोटा सा टुकड़ा ले लेता हूँ और यहाँ पे इसे टेपिंग कर देता हूँ। ये, ये तो हुआ प्लस, ठीक है। ये तो बताने के लिए मैं धीरे धीरे बता रहा हूँ दोस्तों, जब आप करोगे तब बड़ा होगा। देखिए मैं माइनस को बड़ा रखा था, ठीक है, क्यों रखा था? क्योंकि प्लस मेरा यहाँ पे जॉइंट हुआ है, तो अब मेरा माइनस जो है वो थोड़ा आगे जॉइंट होगा, यानी आगे पीछे। देखिए यहाँ पे जॉइंट हो रहा है अब माइनस। अब माइनस पे कुछ करना नहीं है आपको, माइनस पे तो डायरेक्ट आपको, क्योंकि इस पे कॉपर दिया हुआ है पहले से ही, तो आपको डायरेक्ट इस वायर पे, है ना, बीएनसी के वायर पे माइनस को ऐसे लपेट लेना है। और वरना कहीं आप इसमें भी लगाना चाहते हो, है ना, वो वाला वायर, तो इसमें भी आप लगा सकते हो। ये देखिए ऐसा इसे जोड़ के आप इसको थोड़ा सा काट लीजिए यहाँ पे, ये, और इसको दबाना है यहाँ पे, है ना, और यहाँ पे आपको इसको जॉइंट करना है, ठीक है। प्लस यहाँ पे जॉइंट हुआ है, माइनस यहाँ जॉइंट होगा, तो कभी भी आपस में मिलने का कोई बात ही नहीं होता है, और आपका जो आगे ग्रेन्स जो आने वाला है कैमरे में वो कभी नहीं आएगा। और इस टाइप का कहीं आप वायरिंग करते हैं तो आपका जो कैमरे की फुटेज है वो देखना दोस्तों बहुत ही लाजवाब और बहुत ही अच्छा क्लियर फुटेज आपको मिलेगा। अब यहाँ पे मैं इसको टेप कर देता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा ये मुझे बताना कमेंट करके, और ये टेक्निक आपको कैसा लगा, है ना। सिंपल सा टेक्निक है, छोटा सा चीज़ है, बट बहुत काम की चीज़ है। कहीं आप cctv कैमरे के प्रोफेशन में हो और आप cctv कैमरा लगाते हो तो ये चीज़ आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप वीडियो को कैसे जोड़ते हो, क्योंकि हमारे cctv कैमरे में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वो है बीएनसी और वीडियो, है ना। क्योंकि हमारा जो वीडियो होता है बहुत ज़्यादा कमज़ोर होता है दोस्तों, है ना, इसलिए उस उसके ऊपर हमें कॉपर का लेप करना पड़ता है, जो वायरिंग में बताया है कॉपर का, है ना। ऐसा आप कहीं करेंगे तो देखना आपका जो installation में एक नया लुक आ जाएगा और आपको बहुत अच्छा लगेगा installation के बाद जब फुटेज चालू होगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा, कहीं अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए, है ना। और हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करिए। अगले वीडियो में और भी अच्छे कंटेंट के साथ फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें। दोस्तों धन्यवाद आपका वीडियो देखने के लिए।